हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूँ कि आप अच्छे होंगे। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel basic maths on tips में। और इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ class tenth chapter area related to circle का एमसीक्यू, जो कि मैंने आर डी शर्मा से लिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन में हमें दिया है, if the difference between circumference and the radius of circle is 37 centimetre, then using pi equal to 22.7 the circumference in centimetre of the circle is. तो यहाँ पर हमें circumference और radius जो है सर्कल की, उसका डिफरेंस दिया हुआ 37 और पाई की वैल्यू हमें दी है 22.7, ये हमें यूज करनी है। तो circumference क्या होगा उस सर्कल का, यहाँ पर चार ऑप्शन है हमारे पास। तो देखिए जैसे कि हमें यहाँ दिया हुआ है कि circumference में से अगर हम radius को माइनस करते हैं तो आता है 37 सेंटीमीटर, ये हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है। अब circumference जो होता है वो होता है टू पाई आर। अगर टू पाई आर में से मैं आर radius को आर लिख लेता हूँ, ये माइनस करता हूँ तो आता है 37। तो अगर आप इसे ध्यान से देखें तो इसमें हमें आर जो है वो कॉमन मिल जाता है, तो मैं इसमें से आर कॉमन ले लेता हूँ। तो यहाँ पर आर आ गया कॉमन, यहाँ बचा टू पाई माइनस और इधर बचा वन, और यहाँ is equal to thirty seven. अब देखिए पाई की वैल्यू जो है वो हमें यहाँ दी हुई है कि twenty two upon seven use करनी है, तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ आर, यहाँ पे two multiply twenty two upon seven minus one is equal to thirty seven. अब यहाँ पर हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो आर यहाँ पर फोर्टी फोर हो जाएगा, टू मल्टीप्लाई ट्वेंटी टू अपॉन में seven minus one is equal to thirty seven. यहाँ पर वन के नीचे कुछ नहीं तो मैं वन लगा सकता हूँ, तो यहाँ पर एलसीएम ले लेंगे क्योंकि बीच में माइनस का साइन है, तो सेवन और वन का एलसीएम आ गया सेवन, सेवन के टेबल में सेवन जो वन जब आएगा, वन को ऊपर से मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टी फोर से तो फोर्टी फोर आ गया। उसी तरह से यहाँ माइनस का साइन, वन की टेबल में सेवन जो है सेवन जब आएगा, सेवन को ऊपर से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन वन जो seven is equal to thirty seven. अब यहाँ फोर्टी फोर में से जब मैं सेवन को लेस करता हूँ तो मेरे पास आ जाता है यहाँ पर थर्टी सेवन और अपॉन में सेवन, और यहाँ पर है मल्टीप्लाई में R is equal to thirty seven. अब यहाँ पर देखिए ये थर्टी सेवन अपॉन सेवन जो है ये उधर चला जाएगा, तो वहाँ जाकर ये चेंज हो जाएगा, इसको हम डिवाइड में ले जाएंगे, thirty seven divided by thirty seven upon seven, इसको रेसिप्रोकल कर देते हैं। अब यहाँ लिखेंगे R is equal to thirty seven multiply seven upon thirty seven. तो देखिए इस थर्टी सेवन से ये थर्टी सेवन जो है वो कैंसिल हो जाता है, और इसके बाद आर जो है उसकी वैल्यू बचती है हमारे पास सेवन। तो इस तरह से आर जो है वो सेवन आ गया, जबकि हमसे circumference पूछा है। तो circumference निकालने के लिए हम क्या करेंगे, फॉर्मूला अप्लाई करेंगे कि circumference जो होता है वो होता है टू पाई आर, ठीक है। Circumference ऑफ सर्कल जो है वो है टू पाई आर. अब यहाँ पर हम पुट कर लेंगे टू पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू पॉइंट सेवन और आर जो है वो सेवन आया, तो यहाँ सेवन से सेवन जो है ये कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास बच जाता है टू इंटू ट्वेंटी टू करके फोर्टी फोर सेंटीमीटर। तो इस तरह से फोर्टी फोर सेंटीमीटर इसका राइट आंसर है। अगर हम यहाँ ऑप्शन में चेक करें तो देखिए यहाँ पर आ जाता है हमारा ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल राइट है। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो इसी तरह की वीडियो और देखने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.